नमस्कार प्यारे साथियों, NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel पे आपका स्वागत है। और आज हम पढ़ेंगे राजस्थान GK की रिवीजन क्लास, यानी हमने 15 जनवरी से लेकर और 20 जनवरी तक जो भी राजस्थान GK येस्टरडे डोज में पढ़ा था, एक पिछले सप्ताह भी मैंने क्लास दी थी, आज भी ये क्लास आ रही है। तो हमने पिछले सप्ताह में जो भी येस्टरडे डोज के अंदर क्वेश्चन राजस्थान GK के पढ़े थे, रोजाना करंट अफेयर्स के अंदर, रोजाना करंट अफेयर्स की क्लास तो सुबह ही जाती है वीकली, उसके अंदर भी जो राजस्थान GK की साप्ताहिक क्वेश्चन है उसका रिवीजन करेंगे। परखें अपनी तैयारी को आने वाले हर एक एग्जाम को लेकर और तैयारी परखें नानक क्लासेस के साथ। तो करें स्टार्ट राजस्थान GK के महत्वपूर्ण प्रश्न जो वीकली हैं। पहला प्रश्न देखो, चंबल परियोजना किन दो राज्यों का संयुक्त उद्यम है? चंबल परियोजना किन दो राज्यों का संयुक्त उद्यम है? तो मध्य प्रदेश और राजस्थान। मैं यहाँ लिखता हूं चंबल, चंबल परियोजना चंबल राजस्थान के छह जिलों में बहती है। कितने? छह जिलों में बहती है। और बात करें इसमें मध्य प्रदेश और राजस्थान का हिस्सा, इस परियोजना में मध्य प्रदेश और राजस्थान का हिस्सा 50-50 है। कितना? 50-50। मतलब क्या हुआ 50-50 का? मतलब ये हुआ कि टोटल 386 मेगावाट बिजली मिलती है, उनमें से एक सौ तिरानवे मेगावाट राजस्थान को आती है और एक सौ तिरानवे मेगावाट ही मध्य प्रदेश ले जाता है। इस चंबल परियोजना पर टोटल 4 बांध बने हुए हैं। कितने बांध पूछे तो 4 बांध। 4 बांध कौन कौन से? पहला आता है गांधी सागर बांध। गांधी सागर बांध जो मध्य प्रदेश में है, 115 मेगावाट बिजली देता है। दूसरा आता है राणा प्रताप सागर बांध। राणा प्रताप सागर बांध जो रावतभाटा चित्तौड़ के अंदर राजस्थान में है, एक सौ बहत्तर मेगावाट। तीसरा आता है जवाहर सागर, जवाहर सागर बांध जो कोटा में है और 99 मेगावाट बिजली उत्पादित करता है। चंबल नदी पर टोटल 4 बांध बने हैं, उन 4 बांधों में से 3 बांधों से बिजली मिलती है, जबकि चौथा बांध है बैराज, यानी ओनली फॉर ओनली फॉर क्या मिलता है हमें? सिर्फ और सिर्फ पेयजल और सिंचाई मिलती है। क्लियर हो गया ये 4 बांध। और ये प्रश्न आया हुआ है, ये rpsc के द्वारा पूछे गए पिछले 2 साल से क्वेश्चन, उन्हीं में से मैं आपको ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ। बर्बरी किस पशु की नस्ल है? हर एक एग्जाम में पशुधन से संबंधित क्वेश्चन आता है। और जल्द ही पशु परिचर की जो भर्ती आई है उसकी जल्दी ही हमारी 5-7 दिनों में पुस्तक आने जा रही है, ए पार्ट और बी पार्ट दोनों के लिए गजब की नए जिलों के हिसाब से, उसमें सामाजिक अध्ययन का पूरा ब्यौरा होगा। बकरी की बात करें तो इसे चलता फिरता फ्रिज कहते हैं, ठीक है। बकरी राजस्थान पूरे भारत में सबसे ज्यादा बकरी राजस्थान के अंदर होती है और राजस्थान में सबसे ज्यादा बाड़मेर में बकरी होती है। बकरी की कुछ और नस्ल देखो, एक तो जमुना परी है, परी है, ठीक है, बकरी परी हो एक है लोही, एक सिरोही।
एक जैसलमेरी, एक शेखावटी, ठीक है, एक सिरोही, जमुनापरी, जैसलमेरी, लोही, शेखावटी और एक जखराना। कौन सी? जखराना, जखराना जिसको अलवरी भी कहा जाता है। ये सारी बकरी की नस्ल है। क्लियर। अगला, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले, एक तो डूंगरपुर, एक राजसमंद, सबसे ज्यादा लिंगानुपात है। कम पूछे आपसे, कम पूछे तो आपका उत्तर होगा सबसे कम लिंगानुपात धौलपुर का है, सबसे कम धौलपुर का, फिर उससे ज्यादा थोड़ा सा जैसलमेर का और फिर करौली आता है। 861 है करौली का, आठ सौ बावन है जैसलमेर का, आठ सौ छियालीस है धौलपुर का। लिंगानुपात प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या सबसे ज्यादा डूंगरपुर नौ सौ चौरानवे, रा, राजसमंद नौ सौ नब्बे और पाली का आता है नौ सौ सतासी। क्लियर हो गया। अब इतनी एक्स्ट्रा चीजें आपको बता रहा हूं मैं। अचलदास खींची वचनिका नामक ग्रंथ के रचयिता कौन थे? तो शिवदास गार्डन, बताने की जरूरत नहीं। शिवदास गार्डन, अचलदास खींची वचनिका, ये खींची चौहान गागरोन दुर्ग से संबंधित है। लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा 1912 में लिखा गया, ये किसके द्वारा? जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन, इन्होंने ही राजस्थानी बोलियों को वैज्ञानिक विभाजन के रूप में स्वीकार किया है। तो ये पांच प्रश्न एक दिन के हो गए। फिर हमने पढ़ा राजस्थान में अनुसूचित जनजाति का उनकी कुल जनसंख्या में न्यूनतम प्रतिशत किन जिलों में है? बीकानेर, नागौर। ये दो बार प्रश्न आ चुका है, अभी असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर ये क्वेश्चन आए हैं। आपसे पूछे राजस्थान में अनुसूचित जनजाति सबसे कम बीकानेर और नागौर में है। आपसे पूछे सर्वाधिक प्रतिशत कहाँ का है? सर्वाधिक प्रतिशत, तो सर्वाधिक प्रतिशत में आता है सबसे पहले बांसवाड़ा, फिर डूंगरपुर और फिर प्रतापगढ़। यानी सबसे ज्यादा प्रतिशत में यहाँ है, जबकि सीधा पूछे सर्वाधिक तो सबसे ज्यादा उदयपुर के अंदर है। सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति उदयपुर में है। प्रतिशत में पूछे तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और प्रतिशत में न्यूनतम पूछे बीकानेर, नागौर। क्लियर होगी बात। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान की पहली महिला मंत्री कौन बनी थी? कमला बेनीवाल। कौन बनी? कमला बेनीवाल। और सबसे पहले ये उपमंत्री बनी थी, उपमंत्री बनी। प्रथम विधानसभा में, प्रथम विधानसभा उपचुनाव में जीती, उपचुनाव में, ठीक है। सीएम थे उस समय मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया। क्लियर है। कमला बेनीवाल राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री बनी। राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री और पहली दिया कुमारी भी बनी थी। अब दिया कुमारी उप मुख्यमंत्री दूसरी महिला हो चुकी है। राजस्थान में पहला राष्ट्रपति शासन कब से कब तक लगा? तेरह मार्च से 26 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ को। दूसरा कब लगा? 1977 को। तीसरा कब लगा? 1980 को। और चौथा कब लगा? उन्नीस सौ बानवे तिरानवे को। ये वही मामला है जहां बाबरी मस्जिद कांड हुआ था, जो अयोध्या राम मंदिर है जहां जो मस्जिद थी उसको ध्वस्त किया गया था। आज वहां पे मंदिर का निर्माण हुआ है, मूर्ति स्थापना है बाईस जनवरी को। राजस्थानी भाषा में मुड़िया लिपि को और किस नाम से जाना जाता है? महाजनी लिपि इसको कहते हैं, इसको बणिया लिपि कहते हैं। बणिया लिपि महाजनी लिपि से कहा जाता है। उत्तरी अरावली का सर्वोच्च शिखर है रघुनाथगढ़। उत्तरी अरावली का सर्वोच्च शिखर है रघुनाथगढ़, कहाँ पे? सीकर में। कितने? एक हजार पिचपन मीटर है ये। और दक्षिणी अरावली का सबसे ऊंची चोटी पूछे तो गुरु शिखर है, गुरु शिखर 1722 मीटर, ठीक है, माउंट आबू के अंदर है। तो ये चीजें याद रखना। उसके बाद देखो, प्रधानमंत्री कुसुम योजना के तहत भारत में पहला सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया भालोजी गांव के अंदर। कुसुम योजना का नारा जरूर याद रखना है। नारा है अन्नदाता से ऊर्जादाता, अन्नदाता से ऊर्जादाता, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है कि राजस्थान सरकार द्वारा नई विंड व हाइब्रिड एनर्जी पॉलिसी कब जारी हुई? 2019 में। लक्ष्य, इसका लक्ष्य पूछे 2024-25 तक 3500 से 4000 मेगावाट बिजली पवन ऊर्जा से उत्पादित करने का लक्ष्य रखा गया। इसके अलावा आपसे पूछे प्रथम पवन ऊर्जा नीति कब आई? पवन ऊर्जा नीति, तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा? 2012 को। प्रथम संयंत्र, पवन ऊर्जा का प्रथम संयंत्र लगा अमर सागर में, अमर सागर जैसलमेर में। दूसरा कहाँ लगा? देवगढ़ प्रतापगढ़ में। और तीसरा कहाँ लगा? बिठड़ी फलोदी में, बिठड़ी फलोदी में। तीनों ही इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। अमर सागर जैसलमेर में, देवगढ़ प्रतापगढ़ में और बिठड़ी अब फलोदी के अंदर चला गया, ठीक है। अगला देखो, राजस्थान ऊर्जा विकास एजेंसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1985 में। राजस्थान ऊर्जा विकास एजेंसी की स्थापना कब हुई? 1985 में। इसको कहते हैं रेडा। क्या कहते हैं? रेडा। प्लस RSPCL, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे को। दोनों को मिलाकर 9 अगस्त 2002 को आर ई जो राजस्थान राज्य ऊर्जा निगम है, ठीक है, आर आर सी R R E C, R R E C यानी राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम, इसका नाम है राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम। यानी रेडा उन्नीस सौ पचासी और R S P C L उन्नीस सौ पचासी को मिलाकर 9 अगस्त 2002 को आर आर ई सी यानी राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम की स्थापना हुई, जिसका काम क्या था? काम है इसका गैर परंपरागत जो नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है उनको संरक्षित करना। बिथड़ी पवन ऊर्जा परियोजना राजस्थान के किस जिले में है? फलोदी के अंदर, यह भी मैंने बता दिया। ये रहा। प्रथम राजस्थान विधानसभा के विपक्ष के नेता थे जसवंत सिंह और इनके साथ थे तान सिंह, जसवंत सिंह और तान सिंह। चौदहवीं विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता कौन थे? रामेश्वर लाल डूडी। लक्ष्मण सिंह किन विधायक विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता रहे? तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सर्वाधिक चार बार, सर्वाधिक चार बार। क्लियर हो गया। दूसरी राजस्थान विधानसभा में विपक्ष के नेता थे नरेंद्र सिंह और बीडी कला किस विधानसभा में विपक्ष के नेता थे? बारहवीं के, बारहवीं के थे। अब वर्तमान में, वर्तमान में सोलहवीं विधानसभा के कौन है? तो वो हैं कौन? वासुदेव देवनानी, वासुदेव देवनानी। अच्छा, आपसे पूछे पंद्रहवीं विधानसभा के कौन थे? तो कौन पंद्रहवीं विधानसभा के थे? CP Joshi, CP Joshi. Clear हो गई ये चीजें सारी की सारी। बीडी कला चौथे वित्त आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं और पूर्व में शिक्षा मंत्री थे। राजस्थान में प्रथम पर्यटन नीति किस वर्ष में घोषित की गई? राजस्थान में प्रथम पर्यटन नीति आई थी 2001 के अंदर और वर्तमान की बात करें तो 2020, वर्तमान बात करें तो 2020। राजस्थान इको टूरिज्म पॉलिसी कब आई? 2021 में। राजस्थान में पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष मिला? उन्नीस सौ नवासी में। ठीक है, जबकि जन उद्योग का दर्जा, जन उद्योग का दर्जा 2004 में। क्लियर। राजस्थान में राजस्थान ग्रामीण पर्यटन नीति कब से जारी हुई? 30 नवंबर 2022 को, और इसे फ्लैगशिप योजना में शामिल किया गया। राजस्थान में बैलून महोत्सव कहाँ का बनाया जाता है? बाड़मेर। बैलून महोत्सव प्लस थार महोत्सव, ये दोनों बाड़मेर के। अभी ताजा ताजा ऊंट महोत्सव बनाया गया है। ऊंट महोत्सव कब? 12 से 14 जनवरी को। कहां से? बीकानेर। ठीक है, अभी मरु महोत्सव बनाया जाएगा जैसलमेर में फरवरी के अंदर। ये करंट की बातें हैं, हम पढ़ रहे हैं। क्लियर हो गया। सिरोही राज्य का राजस्थान में पूर्ण विलय कब हुआ? 1 नवंबर 1956 को। सिरोही का दो चरणों में विलय हुआ था। प्रथम में 26 जनवरी 1950 यहां हुआ आबू देलवाड़ा को छोड़कर, और 1 नवंबर 1956 को आबू देलवाड़ा का मिला लिया और दोनों चरणों में हो गया।
ललित विग्रह राज नामक नाटक का लेखक सोमदेव किसका राजकवि था? बिसलदेव। बिसलदेव विग्रह राज चतुर का था। अब आप मुझे एक ग्रंथ बताना, ये तो है ललित विग्रह राज का लेखक था सोमदेव, बिसलदेव रासो किसने लिखा, ये आपको कमेंट करके बताना है। बिसलदेव रासो ग्रंथ किसने लिखा था, ये सारे विद्यार्थी कमेंट करके बताना है। अगर ये क्लास अच्छी लग रही है आपको तो सारे कमेंट करके बताओगे, क्योंकि आपके लिए स्पेशल मांग पर साप्ताहिक क्लास शुरू की है। इस इतिहासकार ने हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा के युद्ध को बदायूनी ने कहा। हल्दी घाटी को मेवाड़ की थर्मोपोली कर्नल जेम्स टोड ने कहा, जबकि खमनोर का युद्ध अबुल फजल ने कहा। लोक देवता हड़बू जी का मुख्य मंदिर कहाँ स्थित है? बेंगटी। बेंगटी अब आ गई है फलोदी के अंदर, इनका मुख्य मंदिर है। हड़बू जी का जन्म हुआ था बुंदेल के अंदर, बुंदेल नागौर के अंदर हड़बू जी का जन्म हुआ था। इनका जो वाहन है वो सियार है, सियार। सगुन शास्त्र के ज्ञाता रामदेव जी के मौसेरे भाई, गुरु इनके बालीनाथ जी। राव जोधा ने इनके सहयोग से मंडोर को मेवाड़ से आजाद करवाया था। इतनी चीजें याद रखनी है। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? सावर्स। कौन थे? सावर्स। अब देखो जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? ईडन। कौन थे? जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे ईडन। मारवाड़ के कौन थे? मारवाड़ के मैक मोशन। सिरोही के कौन थे? जेडी हॉल। ये सिर्फ रिवीजन है फटाफट। जेडी हॉल। और कोटा के कौन थे? बर्टन। कोट के क्या लगाना है? बर्टन। कोट के क्या लगाना है? बटन। ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये क्लास जो सप्ताह में हमने रेस्ट डे डोज पढ़ा था सारा क्लियर हो गया। ये राजस्थान जिला दर्शन की मैं क्लास लगा रहा हूँ कंटिन्यूज रो, रोज संडे को छोड़कर तीन बजे लाइव क्लास आती है इसी चैनल पे। और ये टेस्ट सीरीज चल रही है Nanak Classes App के अंदर। जिला दर्शन टेस्ट मिल रहा है प्लस पीडीएफ मिल रही है बड़े शानदार जोरों शोरों से, पैनल की पीडीएफ मिल रही है प्लस पूरा फैक्ट और नीचे एमसीक्यू क्वेश्चन। तो जिस भी विद्यार्थी ने ऐप के अंदर नानक क्लासेज के जिला दर्शन की टेस्ट सीरीज नहीं लिया, क्योंकि ये आधार है आपका। और कोई विद्यार्थी मेरे साथ इंस्टाग्राम से जुड़ना चाहता है तो NANAK CLASSES SHIV SIR नाम से मेरी आईडी है। स्टडी से रिलेटिव कोई भी चीज़ आप वहाँ पूछ सकते हो। जैसे मुझे मौका मिलेगा, टाइम मिलेगा, मैं आपके हल करूँगा। बाकी न्यूज़ अपडेट वगैरह, मोटिवेशनल वगैरह, किसका जन्मदिवस वगैरह सब यहाँ पे अपडेट होता है। तो निरंतर मेहनत करो, अच्छे तरीके से पढ़ो। आपके साथ करंट की क्लास, जीके की क्लास लगातार लेके आ रही हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।